जय माता दी दोस्तों, Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है धन लाभ के लिए किस प्रकार आपके घर में रखी छोटी हरी इलायची, जो कि आपकी चाय का स्वाद बढ़ाने के साथ साथ माता लक्ष्मी को अति प्रिय होती है। जी हाँ, पूजा पाठ के सभी धार्मिक कार्यों में आप देखेंगे कि छोटी इलायची और लौंग का प्रयोग किया जाता है। छोटी इलायची जो हरी इलायची होती है वो श्री गणेश जी को भी अर्पित की जाए तो आपकी सभी प्रकार की मनोकामनाओं की पूर्ति करती है। ये जो है बड़ी आसानी से घर में मिल भी जाती है और ये जो है आपके जीवन में धन के कई मार्ग खोलती है। आप सभी को पता होगा कि हिंदू धर्मशास्त्र के अनुसार जब भी कोई धार्मिक कार्य किया जाता है तो उसमें खुशबू या सुगंध का बहुत महत्व माना जाता है। इसी प्रकार अगर आप छोटी इलायची को अपने धर्मस्थल या कहीं पर भी दान करते हैं तो उससे भी आपके जीवन में जो है धन के मार्ग खुलने लगते हैं। अब आपको बताएँगे कि किस प्रकार से आपको जो है ये छोटे-छोटे उपाय करने हैं। सबसे पहले आज आपको धन का उपाय बताते हैं। काफ़ी सवाल आए थे कि कर्जा बहुत हो गया है, हमारा पैसा किसी ने ले लिया है, वो वापस नहीं कर रहा है, या फिर अगर आपका व्यापार नहीं चल रहा है, तो बहुत आसान छोटा सा उपाय है। आपको क्या करना है, हरी इलायची लेनी है। अगर आप नई हरी इलायची जो खुशबूदार हो और उसमें किसी प्रकार का दाग ना हो, खरीद कर ला सकते हैं तो बहुत अच्छा। अगर घर पर रखी है तो इस बात का ध्यान रखें कि वो साफ़ होनी चाहिए, यानी कि उसमें पीले दाग ना हो, काले दाग ना हो, वो पूरी हरी इलायची खुशबूदार इलायची होनी चाहिए। इसके बाद आपको क्या करना है, आप जहाँ पर भी पूजा करते हैं या माता लक्ष्मी की फ़ोटो जहाँ आपने रखी है, आपका व्यापार स्थल हो, आपकी जॉब की जगह हो या आपका घर हो, मंदिर में अगर करेंगे तो भी ये उपाय उतना ही जो है आपको सिद्ध साबित होगा। इसके बाद क्या करें, वहाँ पर आप सुबह स्नान करने के बाद स्वच्छ होकर बैठ जाइए। आसन अगर लाल रंग का ले लेंगे तो बहुत शुभ रहेगा। आसन पर नहीं बैठ सकते हैं तो खड़े होकर ये कार्य आप कर सकते हैं। दोनों हाथ जोड़कर माता लक्ष्मी का आपको जो है कोई भी जो बीज मंत्र होता है वो पूजना है। बीज मंत्र अगर आपने कोई सिद्ध कर रखा है तो बहुत अच्छा रहेगा। अगर आपने कोई भी बीज मंत्र सिद्ध नहीं किया है तो आप केवल ओम श्रीम श्रीय नमः या आप जो है माता लक्ष्मी का अगर कोई और बीज मंत्र जो आसानी से उच्चारण कर सके उसका उच्चारण करें 108 बार। और अगर आपके पास स्फटिक की कोई माला होती है तो भी बहुत अच्छा रहेगा। स्फटिक की माला नहीं होती है तो 108 इलायची के दाने लेकर आप जो है उसकी माला बनाकर उस पर भी ये प्रयोग जो है कर सकते हैं। इस बात का ध्यान रखें, मंत्र का जाप करते समय कोई भी आपको परेशान ना करे, आप किसी से कोई बातचीत नहीं करेंगे और ख़ास तौर पर कोई आपको टोके नहीं। उसके बाद ये जो इलायचियाँ हैं इसे अपनी मुट्ठी में बंद कर कर आप जो है वहीं जो है सात चक्कर लगा लीजिए, क्योंकि सात जो चक्कर होते हैं ये आपके सात चक्रों को जागृत करते हैं। सात चक्कर जो होते हैं ये हमारे धार्मिक क्रियाओं में बहुत अहम माने जाते हैं। ये ऐसा माना जाता है ये मनुष्य के शरीर के आसपास जितने भी चक्र होते हैं उनके आसपास जितनी भी नेगेटिविटी होती है उसे दूर कर देती है।
इसके बाद आपको जहां आपने पूजा की है वहीं पर बैठ जाइए। इसके बाद एक लाल रंग का कपड़ा लेकर उसके अंदर इलायची को बांध कर ऐसी जगह रख दीजिए जहां पर किसी की भी नज़र ना पड़े। अब आप किसी भी कार्य पर जाते हैं तो इस पोटली को अपने पर्स में रख के ले जाइए, आपका कार्य जो है निश्चित तौर पर बनेगा। अगर कोई व्यक्ति आपके पैसे नहीं दे रहा है तो उस व्यक्ति का नाम लेकर माता लक्ष्मी से प्रार्थना करें। ये क्रिया जो है आप डेली करें, पाँच मिनट का सिर्फ काम होगा, परंतु इससे आपके जो धन के मार्ग हैं वो खुलने लगेंगे, आपके जीवन में बहुत फ़ायदा होने लगेगा। अब आपको बताते हैं पूर्ण रूप से दरिद्रता या गरीबी को ख़त्म करने का एक बहुत आसान उपाय। किसी भी दरिद्र व्यक्ति को, असहाय व्यक्ति को, या फिर अगर आपको कोई किन्नर मिलता है तो उसे हरी इलायची का दान करना चाहिए, हरी चूड़ियों का दान करना चाहिए। हरी इलायची जो है किसी भी धर्मस्थल, मंदिर, मस्जिद या गुरुद्वारे में जाकर दान करनी चाहिए, जिससे कि वहाँ पर जब सभी लोग इस इलायची से बना हुआ भोजन ग्रहण करते हैं तो आपके नवग्रह जो होते हैं वो शांत होने लगते हैं। आपको जब भी कभी मौका मिलता है तो आप ये जो कार्य है कर सकते हैं, इसका कोई बंधन नहीं है कि महीने में, साल में करना है। आपको जब, क्योंकि बहुत आसानी से भी प्राप्त हो जाती है और बहुत सस्ता उपाय भी है, परंतु इससे आपके बुध ग्रह भी उच्च के होते हैं, शुक्र ग्रह भी उच्च के होते हैं और आपके जीवन में माता लक्ष्मी की भी कृपा बनती है। इसके अलावा हर व्यक्ति को अपने पर्स के अंदर पांच जो इलायची होती है वो हर शुक्ल पक्ष की शुक्रवार को रखनी चाहिए। उसके बाद अगले महीने जब नेक्स्ट मंथ आएगा तो उसे ये बदल कर ये जो इलायची होती है कहीं भी किसी पेड़ के नीचे रखकर आ जानी चाहिए। इससे क्या होता है, उनके जो पर्स होते हैं उसमें भी धन के जो जितने भी नेगेटिव एनर्जीज होती हैं वो क्लीन होने लगती हैं और उनके जीवन में नए नए जो अवसर हैं वो उन्हें प्राप्त होने लगते हैं।
इसके अलावा भाइयों और बहनों, आपका साप्ताहिक राशिफल जो है आप Puja Shaktti के वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। कृपया स्पेलिंग जो है ध्यान से देखकर लॉगिन करिए और आपका जो साप्ताहिक राशिफल है या वार्षिक राशिफल है वहाँ जाकर देखिए कि कैसा रहेगा आने वाली राशियों का हाल, या कैसा होने वाला है जीवन में बदलाव, या किन चीज़ों को आपको जो है सोच समझकर जैसे धन के लिए कार्य करने हैं या व्यापार के लिए किस तरीके से कदम अपने जीवन में उठाने हैं ताकि आपको ज़्यादा मुनाफा हो। तो आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।